हाय दोस्तों, आज का मेरा वीडियो Vadodara के Sayaji Baug के बारे में है। Sayaji Baug को 8 जनवरी अठारह में महाराजा सयाजीराव गायकवाड़ तीन द्वारा Vadodara के नागरिकों को समर्पित किया गया। सयाजीराव तीन ने विश्वामित्री नदी पर Sayaji Baug का निर्माण किया, जिसे Kamati Baug भी कहा जाता है, जो 113 एकड़ में फैला है। यह बाग पश्चिमी भारत का सबसे बड़ा उद्यान है। यह बाग के तीन प्रवेश द्वार है। पहला प्रवेश द्वार सयाजी चौक पर है, जिसे काला घोड़ा चौक भी कहा जाता है, क्योंकि वहां महाराजा की घोड़े सवारी की मूर्ति है। यह गेट बस स्टेशन से केवल 800 मीटर की दूरी पर है। तीसरा गेट फतेहगंज क्षेत्र के राणा प्रताप चौक पर है और दूसरा गेट पहले और तीसरे द्वार के बीच में है। तो आइए दोस्तों, मैं आपको मेरे वीडियो के माध्यम से इस खूबसूरत जगह की सैर कराती हूँ। 113 एकड़ में फैले इस बाग में floral clock, Baroda museum, picture gallery, तारामंडल, टॉय ट्रेन, Zoo और मछली घर है। floral clock ये दुनिया और भारत की सबसे बड़ी फूलों की घड़ी है। इसमें घंटा, मिनट और सेकंड का हाथ है, जो 20 फीट व्यास के डायल पर चलता है। घड़ी को घुमाने वाली मशीनरी भूमिगत है, जो घड़ी को नेचुरल लुक देती है। यहाँ फूलों की अट्ठानवे से ज्यादा प्रजातियां हैं। Baroda museum and picture gallery museum को अठारह सौ चौरानवे में लंदन के विक्टोरिया और अल्बर्ट संग्रहालय से मिलता-जुलता बनाया गया है। इसे प्रसिद्ध वास्तुकार आर एफ चिशोल्म द्वारा बनाया गया है। पिक्चर गैलरी को 1910 में जोड़ा गया था। इसमें प्रसिद्ध ब्रिटिश पेंटर्स टर्नर और कॉन्स्टेबल और कई अन्य लोगों द्वारा मूल का उत्कृष्ट संग्रह है। द मम्मी और ब्लू व्हेल का कंकाल संग्रहालय में आने वालों के लिए प्रमुख आकर्षण है। संग्रहालय को देश में सबसे प्रसिद्ध संग्रहालयों में से एक माना जाता है। मंडल तारामंडल Sayaji Baug के मुख्य द्वार के पास है। यह 200 दर्शकों की क्षमता वाले पिरामिड के आकार की इमारत है। इसमें दैनिक सार्वजनिक के साथ-साथ शैक्षणिक संस्थाओं की पेशकश भी की जाती है। इसमें हिंदी, गुजराती और अंग्रेजी में शो दिखाए जाते हैं, जिसके लिए अलग से टाइमिंग भी दिए गए हैं। दोपहर चार बजे गुजराती, पाँच बजे इंग्लिश और छः बजे हिंदी का शो दिखाया जाता है। तारामंडल आपको विभिन्न प्रकार के ग्रहों और तारों के बारे में जानकारी देता है। टॉय ट्रेन टॉय ट्रेन की सवारी 10 इंच चौड़ाई के ट्रैक पर चलती है, जो 3.5 किलोमीटर की दूरी तय करती है, जिसमें बैठकर आप पूरे बगीचे की सवारी कर सकते हैं। यह सवारी Vadodara के शाही गायकवाड़ वंश के बच्चों के लिए उपहार थी।
अब इस छोटी टॉय ट्रेन की जगह नई ट्रेन चलाई गई है, जिसका नाम जॉय ट्रेन है, जिसमें बड़े भी बैठ सकते हैं। जॉय ट्रेन टॉय ट्रेन से बड़ी होती है। इस ट्रेन के लिए नया प्लेटफॉर्म स्वामी विवेकानंद स्टेशन बनाया गया है। ट्रेन का समय सुबह दस बजे से रात दस बजे तक है और गुरुवार को यह बंद रहता है। 20 मिनट की इस यात्रा में स्पीकर के माध्यम से Vadodara की विरासत और सयाजी बाग की विरासत के बारे में बताया जाता है। जॉय ट्रेन के लिए बड़ों की टिकट चालीस और बच्चों की टिकट बीस रुपए है। Zoo Zoo को अठारह में मूल पार्क के हिस्से के रूप में खोला गया था। Zoo में एक सौ सड़सठ प्रजाति के 1103 जानवर हैं, जिसमें एशियाई शेर, हिरन और बाघ का समावेश होता है। यहाँ पर अलग से एक चिड़ियाघर भी बनाया गया है, जहाँ अलग अलग प्रकार के पक्षी है, जिसमें सड़सठ प्रजाति के पाँच सौ तिरासी पक्षी है। एक्वेरियम, यहाँ पर एक छोटा सा एक्वेरियम भी बनाया गया है। यहाँ पर पिस्तालीस जितनी अलग अलग प्रजाति की मछलियाँ है। विश्वामित्री नदी पर मौजूद केबल स्टे सस्पेंशन ब्रिज भी इस बगीचे का हिस्सा है। यह ब्रिज जॉन फेल्मिंग कंपनी के इंजीनियर द्वारा बनाया गया था, लेकिन एक दुखद घटना के मोड़ में 1964 में फुग्गा ग्यारस के दिन काफी भीड़ के कारण ये ब्रिज टूट गया था। इसके बाद 2016 में वीएमसी के द्वारा नए केबल ब्रिज का निर्माण किया गया। पार्क में घूमते हुए आपको दो छोटे बच्चों की मूर्तियां आएगी। एक एमएसयू ललित कला के सामने है और दूसरी ब्रेड स्टैंड के पास उद्यान क्षेत्र में स्थित है। इन मूर्तियों का वास्तव में महाराजा सयाजीराव गायकवाड़ तीन द्वारा अमरेली के दो लड़कों को श्रद्धांजलि के रूप में रखा गया है। ये वो लड़के थे जिन्होंने शिकार अभियान के दौरान महाराजा सयाजीराव को बाघ से बचाया था। यहाँ पर कई सारे गुजराती और हिंदी फिल्मों की शूटिंग की गई है। आमिर खान की मूवी सीक्रेट सुपरस्टार के एक गाने की शूटिंग भी इस बाग में की गई है। यहाँ पर ऑडिटोरियम भी है, जहाँ छोटे बड़े इवेंट किए जाते हैं। पार्क हमेशा सुबह में भी लोगों से घिरा रहता है। लोग फिट रहने की तलाश में यहाँ पर जॉगिंग और एक्सरसाइज करने को आते हैं। यहाँ पर एक्सरसाइज करने के लिए आधुनिक उपकरण भी मौजूद है। यहाँ पर आपको यंगस्टर और ओल्ड एज पीपल भी देखने को मिलेंगे, जो सुबह व्यायाम और जॉगिंग के लिए आते हैं और कई लोग अपनी व्यस्त जिंदगी से खुशियों की तलाश में यहाँ आते हैं। वीकेंड पर यहाँ काफी भीड़ रहती है। लोग अपने फैमिली और दोस्तों के साथ इस पार्क की सैर करने को आते हैं। यहाँ बच्चों के लिए भी काफी सारी राइड्स हैं, जैसे कि bumper car, Hindola, bungee jumping, slider etcetera. तो ये बाग बच्चों से लेकर बड़े सबको आनंदित कर देता है।
बाग के बाहर निकलते ही सामने के साइड पर स्ट्रीट फ़ूड है, जहां आपको मनपसंद खाना भी मिल जाएगा, जैसे कि पाव भाजी, चाइनीज, अंडा पुलाव, चाय, समोसे, जूस, सैंडविच एक्सेट्रा। तो दोस्तों, इससे बढ़िया और जगह क्या हो सकती है। तो फ्रेंड्स, आप जब भी Vadodara आए Sayaji Baug जरूर आएगा। और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.